दिल्ली में अगर चलचा चल रही है तो इसी बात की कि अर्विन केजिवाल की सरकार का क्या होगा आपको बता दें कि रामदीर शौकी निर्दलिय विधायक जो की बाहर से समर्थन दे रहे थे अर्विन केजिवाल की सरकार को धमकी दे चुके हैं कि समर्थन वापस ले लेंगे और उसके बाद सरकार सीधे-सीधे अल्पमत में आ जाती है दरसल 28 विधायक थे आपके पास जिसमें से बिन्नी को निश्कासित किया जा चुका है जिसकी वजह से अब उनके विधायक बचे हैं सिफ 27 आठ विधायकों के साथ कॉंग्रिस बाहर से समर्थन दे रही है सरकार को और बीजेपी विवक्ष में बैटी है 32 विधायकों के साथ अब अगर रामवीर शौकीन भी चले जाते हैं तो उसके बाद जो 35 का आंकड़ा बचेगा वो 36 के आंकड़े से कम रह जाएग यह देखिए यह वो आंकड़ा है जो बिन्नी और शौकीन और साथी साथ शोय बिगबाल के साथ नहीं रहने से बनता है वैसे बिन्नी को निश्कासित किया जा चुका है और इसके बाद जुस्थिती बनेगी उसमें अर्विन केज रिवाल के लिए अच्छी खासी दिक्कत क्योंकि फिर भो बहुमत से नीचे फैसल चुके होंगे